जब भी आप बैंक में कोई अकाउंट खोलने के लिए जाते हैं, एफडी खोलने के लिए जाते हैं या फिर पीपीएफ अकाउंट खोलने के लिए जाते हैं या फिर आप पोस्ट ऑफिस में कोई अकाउंट खोलने जाते हैं या फिर आप डीमैट अकाउंट खोलते हैं, तो वहाँ पे आपको nominee फिल करना होता है और आपसे nominee मांगा जाता है और ये एक बैंक्स का मैंडेटरी प्रोविजन होता है। और अगर आप nominee फिल नहीं करते हैं तो आपको हैवी पेनल्टी भी भरनी पड़ सकती है। तो अगर आपने अभी तक nominee फिल नहीं किया है तो 2024 में 30 जून 2024 तक लास्ट डेट है, तब तक आप अपनी nominee फिल कर सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने अपने अकाउंट में या फिर एफडी में या फिर पीपीएफ अकाउंट में या फिर डीमैट अकाउंट में nominee फिल नहीं किया है तो आप 30 जून 2024 तक फिल कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि nominee आखिर क्या होता है, nominee की क्यों ज़रूरत होती है, nominee के क्या राइट्स होते हैं, nominee की क्या ड्यूटीज़ होती हैं और अगर अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है तो सारा का सारा जो अमाउंट है या जो एसेट है वो nominee को मिलेगा या लीगल हेयर्स को मिलेगा। तो ये सब चीज़ें आज की इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, मैं हूँ एडवोकेट ज्योति और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Legal Storehouse. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी ऑन कर लें, क्योंकि लॉ से रिलेटेड ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी हम आपके लिए लेके आते रहते हैं ताकि आप कानून को लेकर जागरूक हो सकें। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। नॉर्मली हर पर्सन को ये लगता है कि जिसको मैंने nominee बनाया है उसी को मेरी डेथ के बाद सारा का सारा अमाउंट या एसेट मिलेगा, और यही nominee को भी लगता है कि डेथ के बाद जो सारा का सारा अमाउंट है वो मुझे ही मिलेगा। लेकिन इस बात में बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। nominee का उस पैसे के ऊपर कोई भी अधिकार नहीं होता है। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि nominee आखिर होता क्या है। तो nominee जो है वो वो पर्सन होता है जो अकाउंट होल्डर की डेथ के बाद जो वो अमाउंट है उसको रिसीव करता है, यानी कि जो nominee है वो एक रिसीवर होता है, केयर टेकर होता है, ट्रस्टी होता है या फिर एजेंट होता है या रिप्रेजेंटेटिव होता है। अब हम देखते हैं कि nominee की ड्यूटी क्या होती है। तो nominee की जो ड्यूटी होती है, सबसे पहले तो अकाउंट होल्डर की डेथ के बाद उसको जो अमाउंट है वो बैंक से रिसीव करना होता है, और उसके बाद जो दूसरी ड्यूटी nominee की होती है कि उसको वो जो अमाउंट है वो लीगल हेयर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करना होता है। और लीगल हेयर्स के बीच में किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करना होता है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो जो nominee है उसको हिंदू सक्सेशन एक्ट के अकॉर्डिंग जो है लीगल हेयर्स के बीच में उस अमाउंट को डिस्ट्रीब्यूट करना होता है क्लास वन लीगल हेयर्स के बीच में। तो क्लास वन लीगल हेयर्स कौन कौन से होते हैं? क्लास वन लीगल हेयर में मदर, सन, डॉटर और वाइफ आते हैं। और अगर क्लास वन लीगल हेयर्स में से कोई भी नहीं है तो जो nominee है उसको वो amount class two legal heirs के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करना होता है। तो क्लास टू लीगल हेयर्स में कौन कौन आते हैं? तो क्लास टू लीगल हेयर्स में अकाउंट होल्डर के ब्रदर, सिस्टर, फादर या फिर ग्रैंड पेरेंट्स या फिर ग्रैंड चिल्ड्रंस आते हैं।
तो अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि आखिर फिर nominee की ज़रूरत ही क्यों है अगर उसको कोई पैसा मिलता ही नहीं है। तो सबसे मेन चीज़ यहाँ पे ये है कि जो nominee है वो अमाउंट को बैंक से रिसीव कर सकता है और nominee को किसी भी succession certificate की ज़रूरत नहीं होती है। तो अगर nominee नहीं होगा तो अगर कोई भी लीगल हेयर बैंक में जाता है अमाउंट रिसीव करने के लिए तो बैंक को कैसे पता चलेगा कि सचमुच में ये एक लीगल हेयर है? और उसके लिए लीगल हेयर को कोर्ट से succession certificate लेना होता है और वो बैंक में दिखाना होता है, उसके बाद ही बैंक जो है वो लीगल हेयर को वो अमाउंट देगा। लेकिन कोर्ट में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है succession certificate पाने के लिए, तो ये चीज़ अवॉइड करने के लिए लाया गया nominee, क्योंकि nominee को किसी भी succession certificate की ज़रूरत नहीं होती। तो जैसे ही account holder की डेथ होती है तो वो बैंक में जाके अमाउंट को रिसीव कर सकता है और कोई भी बैंक उसको पैसा देने के लिए मना नहीं कर सकता। लेकिन अब यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस ऐसी भी हैं जहाँ पे nominee को ही सारा अमाउंट मिलता है। तो ये भी आपका जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी डेथ के बाद जो सारा का सारा अमाउंट है वो nominee को ही मिले, तो उसके लिए भी कुछ सॉल्यूशंस है, कुछ कंडीशंस है जिस सिचुएशन में सारा अमाउंट जो है वो nominee को ही मिलेगा। तो अब क्या एक्सेप्शंस हैं ये भी हम जान लेते हैं। सबसे पहली एक्सेप्शन तो है विल। अगर जो account holder है वो एक विल बनाता है जिसमें वो क्लियर करता है कि जो ये सारा का सारा अमाउंट है, एसेट है या फिर जो प्रॉपर्टी है वो nominee को ही दी जाए, तो उस सिचुएशन में वो जो सारा अमाउंट है वो nominee को ही मिलेगा और उसमें किसी भी प्रकार से किसी लीगल हेयर का कोई भी राइट नहीं होगा। तो इस विल में account holder किसी का भी नाम लिखवा सकता है, वो उस बैंक होल्डर की मर्जी है, वो चाहे तो nominee का नाम लिखवा सकता है या फिर किसी एक लीगल हेयर का नाम लिखवा सकता है या फिर नेबर का लिखवा सकता है, फ्रेंड का लिखवा सकता है, जिसका भी चाहे वो उस विल में नाम लिखवा सकता है और सारा का सारा जो अमाउंट है वो उसी को मिलेगा, क्योंकि विल जो है वो एक सुप्रीम डॉक्यूमेंट होती है जिसकी वैल्यू कोर्ट में बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि आपकी डेथ के बाद आपका सारा पैसा nominee को मिले, तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आप nominee तो उसको बनाएंगे, लेकिन साथ साथ में आपको एक विल तैयार करनी है जिसमें आपको लिखना है कि मेरी डेथ के बाद जो ये सारा अमाउंट है वो उस nominee को ही मिले। सेकंड एक्सेप्शन यहाँ पे है कि अगर nominee एक लौता लीगल हेयर है, मान लो कि कोई account holder है और उसकी डेथ हो जाती है और उस account holder के कोई भी लीगल हेयर्स नहीं होते सिवाय उस nominee के, तो उस सिचुएशन में भी वो जो सारा का सारा अमाउंट है वो उस nominee को ही मिलेगा क्योंकि वो एक लौता लीगल हेयर है। तो मान लो कि उस account holder का वो nominee भी लीगल हेयर है और उसके अलावा दो और लीगल हेयर हैं, तो उस सिचुएशन में वो अमाउंट कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा। मान लो कि तीन सौ रुपये का अमाउंट है, तो उस हिसाब से nominee जो है वो तीन सौ रुपये का अमाउंट बैंक से कलेक्ट करेगा और सौ रुपये वो अपने पास रख लेगा क्योंकि वो एक लीगल हेयर है, और जो बाकी के दो सौ रुपये हैं वो सौ सौ रुपये बाकी के दो लीगल हेयर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। और तीसरी कंडीशन जहाँ पे nominee ही उस अमाउंट का हकदार होता है वो होता है सैलरीड पर्सन के केस में। अगर कोई सैलरीड एम्प्लॉय है और उसका एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है और उसमें वो किसी को nominee बनाता है तो उस सिचुएशन में उस एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड के ऊपर उस nominee का ही अधिकार होता है और उसमें किसी भी लीगल हेयर का किसी भी प्रकार से कोई राइट नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा कि nominee kya hota hai, nominee की क्या ड्यूटी होती है और nominee आखिर क्यों बनाया जाता है और इसके अलावा किस सिचुएशन में nominee को ही सारा पैसा मिलता है। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। अपना कीमती समय हमें देने के लिए धन्यवाद।